हाई फ्रेंड्स हेलो नमस्ते अत्ता एंड सत्सरीकार आज आपके साथ शियर करने चारही हूँ 5 इजी एंड सिंपल एक्सरसाइज फोर आइस आखों के लिए 5 सिंपल एंड इजी एक्सरसाइज हैं आजकर अक्सरलोग लाप्टोग, मुबाइल और टापलेट पे बहुत अइंग तक काम करते हैं इससे क्या होता है जब ज़्यादा देर हम काम करते हैं इन सब चीजों पे तो हमें दुंदला दिखाई देने लगता है और हमारी आँखों में से पानी निकलना शुरू हो जाता है ऐसे में अगर हम इन पांच अक्सराइज को अपनी लाइट में आट्ट कर लेते हैं तो बहुत ही फायदा होगा और इससे आपका आइसाइड भी इंप्लोग होगा या एक्सराइज आप घर में या आप अपने ओफिस में बैठ एक्टे बीद कर सकते हैं इन पर बैठना चाहते हैं तो चेर पर भी बैठ सकते हैं फर्स एक्सरसाइज में क्या करेंगे अपने राइट हंड थम को राइट साइड रखेंगे हैड का पुजिशन एकी सेम पुजिशन पे रहना चाहिए एकी जगा पे रहना चाहिए अभी हम राइट हंड थम को देखेंग head की same position कुछ दे रसे ही रहे then center again right hand thumb को देखे center same left hand side left side करेंगे left thumb को देखे कुछ दे रुगे रहे center सेंटर ऐसे या फाइफ फाइफ टाइम इच एक्सरसाइज कर सकते हैं सेकेंड एक्सरसाइज में दोनों रातों को साइड में फोल देंगे थम उपर की साइड होंगे पहले हम राइट साइड देखेंगे सेंटर लेफ्ट सेंटर राइट सेंटर लेफ्ट सेंटर राइट सेंटर लेफ्ट सेंटर राइट ऐसे हम फाइफ फाइफ टाइम इस एक्सरसाइज को भी करेंगे थर्ड एक्सरसाइज में राइट हैड थम को पहले विल्कुल अपने सामने रखिए के सामने रखिए अभी हम इसको थीरे-धीरे देखते हुए हेट का पुजीशन एकी जगा पे रहना चाहिए राइट थाम को राइट साइड में ले जाएं और अपने राइट थाम पे द्रिश्टी बनाए रखें थोड़ी देर आसे इधर ही रुके और धीरे-धीरे करके इसको सेंटर में ले आएं वन मोर टाइब धीरे-धीरे करके राइट साइड को लेके जाएं आपकी द्रिश्टी राइट थाम पे रहेगी जैसे-जैसे थाम मूब होगा वैसे-वैसे आपकी द्रिश्टी भी मूब होगी बिल्कुल धीरे-धीरे थाम पो राइट साइड पे लेके जाना है कुछ देर इधर ही रुके और धीरे-धीरे सेंटर पे ले आएं सेम एक्सरसाइज लेफ्ट हैंड साइट सेट से लेफ्ट थाम आपके सामने होगा धीरे धीरे इसको साइब में ले जाएं, दृष्टी मूब होगी, ठंग के साथ, हैट एक ही पुजिशन में रहेगा, हैट को मूब नहीं करना है आपने, धीरे धीरे सेंटर में लेके आएं, ऐसे हम अ मतों एक्षेisesti को भी फाइब सकते हैं, नेक्स एक्सरसाईज औरहुक्ताब के साथ, ह्ताय राइन थाम यसे रखेंगे ऊपार, और लेफ़ एंद थाम, आसे हमारा नीचे रहेगा, पहले राइट थाम पूर यिरे के लिए, Then left hand thumb को देखेंगे Right Left Right Left इसको भी 5 times करेंगे Same exercise Other side से करेंगे Left hand up and right hand down पहले left hand को देखेंगे Left thumb को देखेंगे Right thumb Left Right thumb Left Right thumb इसको भी आप 5 times कर सकते हैं Next exercise हम क्या करेंगे Right hand thumb को सामने रखेंगे और धीरे धीरे करके इसको अपने पास लेके आएंगे बिल्कुल धीरे धीरे करके अकेर हंगो उठे को अपने से दूर लेते हुए जाएंगे इसको भी हम 5 times करेंगे इसको भी हम 5 times करेंगे अगर हम ज्यादा दे लापटोप, मुबाईल या टापलेट पे काम करते हैं तो यह exercise करने के बाद आप देखेंगे आपकी जो आखो को बहुत आराम मिलेगा थैंक यू और नमस्ति करेंगे